हाय एवरीवन, आज आपके साथ आलू परवल की बहुत ही मसालेदार सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर परवल को वॉश करने के बाद इन्हें सेंटर से कट कर लिया है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पर आलू को पहले से ही पील करने के बाद इन्हें छोटे छोटे क्यूब्स में कट कर रखा है। मैंने यहाँ पर दो आलू लिए हैं। अब इसके बाद पैन में ऑयल गरम करेंगे। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल यूज़ किया है, आप कोई सा भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हो। तेल गरम होने के बाद आलू और परवल को डीप फ्राई करके इन्हें अलग रख लेंगे। अब इसी पैन में कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। खड़े मसाले में मैंने यहाँ पर ज़ीरा, सूखी हुई लाल मिर्च, तेज पत्ता, बड़ी वाली इलायची और एक इंच मैंने यहाँ पे दालचीनी का यूज़ किया है। तो जब मसाले थोड़े चटक जाएंगे तब इसमें चॉप किया हुआ अनियंस ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे दो अनियन को बिल्कुल फाइन चॉप कर लिया है। अनियंस को दो से तीन मिनट के लिए भूनने के बाद इसमें one tablespoon ginger garlic paste add करेंगे। इसके बाद इसमें सारे मसाले ऐड करके इसे ऑयल सेपरेट होने तक कुक कर लेंगे। मैंने जो भी मसाले यूज़ किए हैं वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है, तो आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। जब मसालों से ऑयल रिलीज़ हो जाएगी तब हम इसमें फ्राई किए हुए आलू और परवल ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके पैन का कवर लगाकर इसे पाँच से छः मिनट के लिए लो फ्लेम पर कुक कर लेंगे। अब इसमें Garam masala, कसूरी मेथी ऐड करके इसे मिक्स करो और इसे गर्मा गर्म पूरियों के साथ सर्व करो। डिटेल रेसिपी मैंने कैप्शन में मेंशन कर दी है, तो आप वहां से चेक कर लीजिएगा। और अगर रेसिपी पसंद आती है तो मेरे पेज को फॉलो करिएगा।